नमस्कार दोस्तों, Awesome Garden में राकेश शर्मा आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम जो ये हमारे Lucky bamboo हैं इनको हम मिट्टी में ग्रो करेंगे। ये मिट्टी में आसानी से ग्रो होते हैं और इनकी केयर भी जो है वो कम करनी पड़ती है। अगर हम इसको पानी में ग्रो करते हैं तो इसको वाट, वाटर चेंज करना और दोस्तों इसका जो रूट्स हैं इसकी रूट्स को धोना पड़ता है और दोस्तों इसकी बहुत ही ज़्यादा केयर करनी पड़ती है पानी में, जब जाके ये सर्वाइव करता है। और जो गर्म एरिया है वहाँ पर गर्मी होते ही, टेम्परेचर हाई होते ही इसके जो ये bamboo है ये पल्पी हो जाते हैं। अभी ये टाइट है पूरे, बट बाद में ये पल्पी हो जाते हैं और उसके बाद ये येलो होकर ड्राई हो जाते हैं। तो दोस्तों इस समस्या से निजात पाने के लिए हम इसको मिट्टी में ग्रो करते हैं, क्योंकि मिट्टी में बहुत ईजिली ग्रो होते हैं और ज़्यादा केयर की भी जरूरत नहीं होती। बस आपको करना एक काम होता है कि जैसे हम इसको सॉइल में ग्रो कर लेते हैं तो सॉइल को बिल्कुल ड्राई मत होने दें, उसमें मॉइस्चर बना रहना चाहिए और जिस पॉट में आप लगा रहे हैं वो वेल ड्रेन हो, उसके नीचे बॉटम होल होना चाहिए। तो दोस्तों इसके मैंने चारों साइड चार बॉटम होल कर दिए हैं और एक नीचे बॉटम होल किया हुआ है। ये ड्रेनेज होल है, अगर ओवर वाटरिंग होती है तो वो नीचे से ड्रेन हो जाएगी। और इसके बीच में मैंने ये कुछ बजरी, कंकर के टुकड़े, कुछ चारकोल के टुकड़े ये डाल दिए हैं ताकि जो ओवर वाटर है वो तुरंत नीचे से ड्रेन हो जाए। वेल ड्रेन सॉइल आप इसमें यूज कर सकते हैं। उसके लिए मैंने ये मिट्टी बना रखी है, इसमें मैंने कुछ सैंड मिक्स किया है, गोबर की खाद और दोस्तों गार्डन की नॉर्मल सॉइल वो मिक्स की है। और इसके अंदर मैं ऐड करूंगा ये कुछ चारकोल के टुकड़े। चारकोल ये वही होता है, कोयला होता है जो लकड़ी का, ये वही है। उसको आप कूट कर छोटे छोटे पीस बना लीजिए और मिट्टी में ऐड कर लीजिए। इसका मकसद होता है कि इसमें कार्बन होता है और कार्बन हमारे प्लांट्स जो होते हैं उनके लिए अच्छा होता है, उनकी सेहत के लिए। तो आप मिट्टी में ये ऐड कर लीजिए और इसके अंदर जो वाटर होल्डिंग पावर है वो भी ज़्यादा होती है। ये वाटर को काफ़ी देर तक अपने अंदर होल्ड करके रख सकता है। अगर हम थोड़ा पानी देने में लेट हो जाएं तो प्लांट्स इनसे जो ये हमने चारकोल के टुकड़े डाले हैं इनसे अपनी जो नीड होती है वाटर की वो पूरी कर सकता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको इसका सब, सब समझ लग रहा होगा जो मैं कहना चाह रहा हूँ। तो दोस्तों इसको हम Lucky bamboo को सॉइल में ग्रो करेंगे। फिलहाल हम इसमें मिट्टी डालते हैं गमले में अपने में। ये मेरे पास एक एक्स्ट्रा डिब्बा पड़ा हुआ था तो फिलहाल हम इसी में लगाएंगे। बाद में मैं कोई अच्छा पॉट लेके आऊँगा जिसमें जब इनकी ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी then मैं उसमें ट्रांसप्लांट कर दूंगा इनको।
और दोस्तों ये मिट्टी में बहुत अच्छे से ग्रो होते हैं। जो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है Awesome Garden होम गार्डन के नाम से, तो उस व्हाट्सएप ग्रुप में अगर आपको ऐड होना है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपको ऐड कर दूंगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर होगा, आप मुझे व्हाट्सएप कीजिए, मैं आपको ऐड कर दूंगा। वहाँ पर हमारे ग्रुप में प्लांट से रिलेटेड सभी बातें होती हैं, डिस्कशन होती हैं कि और सभी के प्रॉब्लम की सॉल्यूशन किए जाते हैं वहाँ पर। तो जो भी ज्वाइन करना चाहता है वो व्हाट्सएप करे। और दोस्तों अब हमने मीडिया जो है वो तैयार कर लिया है, तो हम इसमें एक एक Lucky bamboo खड़ा करेंगे। और दोस्तों ये आपको थोड़ा सा केयरफुली करना है, क्योंकि जो इसकी ये जो शूट होती है ये थोड़ी नाजुक होती है, थोड़े से में ही ये जल्दी टूट जाती है। तो दोस्तों मेरे पास कुछ जो फर्स्ट लेयर थी वो थोड़े लंबे थे बैम्बू, तो उनको मैं एक साइड लगाऊंगा और जो छोटे वाले हैं उनको थोड़ा दूसरी साइड लगाऊंगा। तो दोस्तों एक एक लगाते जाइए और थोड़ी थोड़ी इस पर मिट्टी डालते जाइए ताकि ये स्टैंड होते चले जाएं, वरना ये गिरते रहेंगे। तो दोस्तों इसमें गोबर की खाद और गोबर की खाद जो है उसमें न्यूट्रिएंट भी होते हैं और वाटर भी होल्ड करके रखता है, तो इसलिए इसमें गोबर की खाद आप मिक्स कर सकते हैं। गोबर की खाद आप ज़्यादा मत मिलाइएगा, क्योंकि ज़्यादा गोबर की खाद मिलाने से जो प्लांट्स की रूट्स हैं वो भी ख़राब हो सकती हैं। और जो ध्यान रखिए कि बात ये है दोस्तों, ध्यान रखने की जो बात है वो ये है कि प्लांट्स के अंदर दोस्तों अगर इसमें खाद अच्छे से तैयार नहीं हो रही होगी तब भी ये सूख जाएंगे, तो आप अच्छे से तैयार हुई खाद ही यूज करें। तो दोस्तों मैं एक एक करके लगाता जा रहा हूँ जैसा आप देख रहे हैं, और इसमें थोड़ी थोड़ी मिट्टी डाल रहा हूँ ताकि ये जो हमारे Lucky bamboo हैं ये अच्छे से स्टैंड हो जाएं, गिरे ना इधर उधर। एक बीच में लगा देते हैं। तो दोस्तों जब ये अपनी ग्रोथ बढ़ा लेंगे, ग्रोथ स्टार्ट कर देंगे, then इसको हम किसी अच्छे पोट में, मैं काफ़ी बड़ा पोट लेके आऊँगा चौड़ा, जो ज़्यादा गहरा ना हो बट दिखने में अच्छा हो, क्योंकि ये इंडोर प्लांट है, इंडोर रखेंगे इनको। और दोस्तों इसकी सबसे बड़ा जो बेनिफिट है वो ये है कि गार्डन ज़मीन में लगाने के बाद हम इसको कुछ आधा घंटा एक घंटा इसको धूप भी दिखा सकते हैं सर्दियों में। सर्दियों में हम इसको धूप भी लगाएंगे और गर्मियों में हम इसको डायरेक्ट सनलाइट से बचाएंगे। इसको सनलाइट अच्छी, सनलाइट इसको सही है, इसकी ग्रोथ बढ़ाती है, लेकिन डायरेक्ट सनलाइट नहीं अच्छी इसके लिए। इसके लिए दोस्तों जो वैसे सनलाइट होती है वो ज़्यादा अच्छी है। तो दोस्तों हमने इसको लगा लिया है। अभी ये पोट हमारा जो है वो पूरा हो गया है लगभग। तो इसमें हम थोड़ी थोड़ी मिट्टी और डालेंगे।
तो दोस्तों ये तरीका था इसका मिट्टी में ग्रो करने का। I think आपको समझ लग गया होगा। अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में हैं, Awesome Garden होम गार्डन, तो उस व्हाट्सएप ग्रुप में आप पूछ सकते हैं। वहाँ पर काफ़ी प्लांट से प्लांट्स के एक्सपर्ट हैं, रविंदर जी हैं, मनदीप जी हैं, अरुणव जी हैं, काफ़ी वहाँ पर राजा राम भाई हैं, वहाँ पर काफ़ी बंदे हैं जो बहुत ही अच्छी नॉलेज रखते हैं प्लांट्स के बारे में, मुझसे बहुत ज़्यादा नॉलेज रखते हैं। तो दोस्तों आप वहाँ पर उनसे डिस्कस कर सकते हैं प्लांट से रिलेटेड। अगर आपके प्लांट में कोई प्रॉब्लम है, प्लांट ग्रोथ नहीं कर रहा है, आ, कोई भी एनीथिंग, कोई भी प्रॉब्लम है तो आपका वहाँ पर सॉल्यूशन और ज़्यादा अच्छे से हो सकता है। तो दोस्तों मेरे जो Lucky bamboo हैं वो लगभग कंप्लीट हैं, लग चुके हैं। बस इनमें थोड़ी सी और मैं सॉइल ऐड करना चाह रहा हूँ, क्योंकि जब मैं इसमें वाटरिंग करूँगा तो सॉइल जो है वो अच्छे से दबी हुई नहीं है, तो वो नीचे बैठेगी। तो मैं नहीं चाहता कि मेरे जो Lucky bamboo हैं वो हिल जाएं या गिर जाएं। मैं ये चाहता हूँ कि ये अच्छे से स्टैंड हो जाएं। और दोस्तों दिसंबर का महीना चल रहा है, ठंड का मौसम है, आप इस टाइम अपने Lucky bamboo को मिट्टी में ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। उसका आपको फ़ायदा ये होगा कि ये जब तक गर्मी आएंगी, अगर आप गर्मियों में ट्रांसप्लांट करोगे तो शायद ये सर्वाइव ना करें, लेकिन अगर आप इसको सर्दियों में ट्रांसप्लांट कर रहे हैं तो ये बिल्कुल सर्वाइव करेंगे। और दोस्तों जब तक ये जब तक इनकी रूट्स अच्छे से मिट्टी में पकड़ कर जाएंगी, जब तक गर्मी आएगी। तो दोस्तों ये अभी आप हमें दिसंबर का महीना है, सर्दी चल रही है, दिसंबर की एंडिंग है, उनतीस तारीख है दोस्तों आज, और सर्दियां काफ़ी बढ़ चुकी हैं। तो आप इसको सर्दियों में ही ट्रांसप्लांट करें। अगर गर्मियों में करते हैं तो ये अच्छे से सर्वाइव नहीं कर पाएगा। इसको लगाने के बाद हम थोड़ा थोड़ा इसको पटक लेंगे ताकि जो नीचे के एयर पॉकेट्स हैं वो ख़त्म हो जाएं। और दोस्तों ये थोड़ा रॉकिंग कर रहे हैं मेरे Lucky bamboo, तो हम इनको मिट्टी को साइडों से थोड़ा थोड़ा दबा देंगे ताकि इनकी जो ग्रिप है वो मिट्टी में अच्छे से बन जाए। एक बार ये ग्रिप बना लेंगे, खुद रूट्स डेवलप हो जाएंगे इनकी, तो दोस्तों फिर ये हिलेंगे नहीं। एक बार जस्ट हमें, क्योंकि अभी हमने पानी से निकाल कर लगाया है तो इनकी रूट्स जो है वो मिट्टी में पकड़ नहीं बना रखी है, इसलिए हिल रहे हैं। बट कुछ टाइम बाद ये हिलना बंद कर देंगे और अच्छे से अपनी ग्रोथ बढ़ा लेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपका जवाब ज़रूर दूंगा, या फिर आप मेरे व्हाट्सएप पर पूछ सकते हैं, वहाँ पर भी आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेशनल वीडियो मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। तो दोस्तों इसमें हम अभी वाटरिंग करेंगे, अभी इसमें वाटरिंग करते हैं, then आपके साथ शेयर करता हूँ।
तो दोस्तों इसमें हम अब वाटरिंग करते हैं। दोस्तों ये जो सॉइल है ये एक बार तो थोड़ा सा वाटर को होल्ड करेगा, बट थोड़ी देर बाद ये नीचे से ड्रेन कर देगा। जैसे जैसे सॉइल जो हमारी है वो गीली होती रहेगी नीचे की तरफ। और देख सकते हैं दोस्तों ये जो ब्लैक होता जा रहा है ये सॉइल गीली होती जा रही है और ये कुछ टाइम बाद नीचे से ड्रेन हो जाएगा पानी, तो दिक्कत की बात नहीं है। तो आपको ध्यान बस यही रखना है कि इसमें जो वाटरिंग है वो आप इतनी करें कि ओवर वाटरिंग भी ना हो, मतलब पानी खड़ा ना रहे। अगर आपका वेल ड्रेन पॉट है तो आप पानी डालें, नीचे से वो ड्रेन हो जाएगा अपने आप। और इसकी थोड़ी सी केयर करें, और जब तक इसकी रूट्स नहीं डेवलप होती है उसके बाद ये लेस केयर पे चलता रहेगा और ग्रोथ करता रहेगा। तो दोस्तों आ, मिल आ, इसी अब आज अब मुझे विदा दीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।